दोस्तों, UP police constable भर्ती परीक्षा को लेकर आपके मन में कुछ डाउट्स थे। बिल्कुल इस वीडियो में हम आपके हर एक डाउट्स को क्लियर करने का प्रयास कर रहे हैं। आपको पता है आपकी भर्ती परीक्षा जो है वो सत्रह अठारह यानी कल और परसों के डेट में प्रस्तावित है, लेकिन आपके बीच में परीक्षा से पहले ही कुछ साल्वर गैंग जो है वो पुलिस की गिरफ्त में आ चुके हैं। देखिए, लिखा भी जा रहा परीक्षा से पहले पकड़े गए साल्वर गैंग के आरोपी। अभी इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कहां, कैसे, कौन पकड़ा गया है UP police constable में सेंधमारी करने के चक्कर में। नीचे देखिए कुछ अपडेट्स ये है कि Exam center में भी बदलाव किए जा रहे हैं। आखिरकार आप कैसे जान पाएंगे, क्या आपको Admit card फिर से डाउनलोड करना होगा या नहीं होगा। नीचे यहाँ परीक्षा से वंचित होंगे, ठीक है। आखिरकार ये कैसे अभ्यर्थी हैं, क्यों परीक्षा से वंचित होंगे। कुछ लोगों के फॉर्म में त्रुटियां अभी भी रह गई हैं, वो फाइनली संशोधन नहीं करवा पाए हैं, तो वो अभ्यर्थी परीक्षा से वंचित होंगे। लेकिन किस कमी के कारण वंचित होंगे? जैसे परीक्षा में तमाम छोटी बड़ जो है आपके फॉर्म में तमाम छोटी बड़ी गलतियां हुई होंगी, लेकिन अब उस गलती से आप निजात कैसे पाएंगे, तो फाइनली हम इन सभी मुद्दों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, मैं हूं संजय, आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आज के अपने इस वीडियो पर। मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले हम आपको कुछ अपडेट्स दिखाना चाहेंगे। देखिए, ये अपडेट्स ये है जो त्रुटियों के संबंध में, यानी आपके फॉर्म में अगर कोई त्रुटियां हुई होंगी तो आप समझ लीजिए। देखिए, छोटी त्रुटियों से अभ्यर्थियों की नहीं छूटेगी सिपाही भर्ती परीक्षा। अब इसके अंतर्गत यहाँ देखिए कहा जा रहा है सिपाही भर्ती के फॉर्म भरते भरने में हुई किसी छोटी त्रुटि की वजह से अभ्यर्थी जो है परीक्षा नहीं छूटेगी। आगे कहा जा रहा है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती व प्रोन्नत बोर्ड ने अभ्यर्थियों के प्रार्थना पत्रों के जो है दृष्टिगत उन्हें सहूलियत देने का निर्णय किया है। वहीं परीक्षा में गड़बड़ी करने वाले अभ्यर्थियों के विरुद्ध जो है कड़ी विधिक कार्रवाई सुनिश्चित कराए जाने का निर्देश भी दिया है। आगे फॉर्म भरने के दौरान जिन अभ्यर्थियों की फोटो अपलोड करने, नाम व लिंग समेत ऐसी अन्य जो है जानकारियां भरने में त्रुटियां हुई हैं, उनके मूल पहचान पत्र, बायोमेट्रिक आवश्यकता अनुसार I R S, I R I S तथा जो है फेशियल रिकग्निशन तथा संदेह की स्थिति में आधार प्रमाणीकरण के माध्यम से जो है पहचान सुनिश्चित करने का काम परीक्षा केंद्र पर होगा। आगे कहा जा रहा है अभ्यर्थियों से फोटो अपलोड करने में त्रुटि हुई है, उन्हें अपने पासपोर्ट साइज का कलर फोटो लानी होगी। ऐसे अभ्यर्थियों से अधिवचन पत्र अंडरटेकिंग लेकर केंद्र व्यवस्थापक व स्टैटिक मजिस्ट्रेट उन्हें परीक्षा में शामिल कराएंगे। पुलिस भर्ती बोर्ड की ओर से किसी भी परिस्थिति में इन कारणों से किसी अभ्यर्थी को परीक्षा से वंचित न किया जाने का निर्देश दिया गया है। भर्ती की लिखित परीक्षा 17-18 फरवरी को जो है सभी जिलों में होगी। यहाँ आपने देख लिया, एक चीज़ सेम वही है, आपको इसमें कुछ अलग से नहीं बताना है। इधर आप इस कॉलम को थोड़ा सा देख लीजिएगा। जो है यहाँ कहा जा रहा है फ़ोटो, नाम, लिंक भरने में गलतियाँ होने की दी थी जानकारी। आगे परीक्षा में गड़बड़ी करने वालों के लिए विरुद्ध कार्रवाई। अब यहाँ देखिए, आपके बीच में परीक्षा से पहले किस प्रकार से जो साल्वर गैंग है वो सक्रिय नजर आ रहे हैं। पुलिस भर्ती कौशाम्बी में दबोचे गए साल्वर गैंग के तीन सदस्य। अब इसके अंतर्गत आरोपी के पास जो है आठ लाख चौरासी हजार नगद व अगर कहा जाए तो पुलिस भर्ती का पहचान पत्र बरामद हुआ है। इसके अंतर्गत कहा जा रहा है सत्रह फरवरी को शुरू हो रही जो है पुलिस भर्ती परीक्षा में सेंध लगाने की कोशिश को पुलिस ने नाकाम कर दिया है। पुलिस भर्ती ने धांधली करने आए साल्वर गैंग के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है। आरोपी के पास जो है देख सकते हैं आठ दशमलव आठ चार लाख जो है यानी आठ लाख चौरासी हजार नगद जो है सहित पुलिस भर्ती को लेकर पहचान पहचान पत्र व अन्य आपत्तिजनक वस्तुएँ बरामद की गई हैं। एसपी ब्रजेश कुमार श्रीवास्तव ने बताया कि पुलिस भर्ती परीक्षा की स्वच्छता बनाए रखने के लिए एडीजी जो है भानु भास्कर के निर्देश पर पुलिस मुस्तैद है। इसके लिए साइबर सेल एसओजी को निगरानी में लगाया गया है। आगे सभी थानों की फोर्स को संदिग्धों की चेकिंग के लिए लगाया गया है। आगे कहा जा रहा है, इसी क्रम में सूचना मिली है कि सदर कोतवाली ओसा के समीप बृहस्पतिवार को रात सलवर गैंग के कुछ सदस्य कार में मौजूद हैं। वह लोग आपस में पैसे जो है बंटवारा कर रहे हैं। पुलिस टीम की घेराबंदी की तो सवार भागने लगे। इस दौरान तीन लोग पकड़े गए। पकड़े गए लोगों के पास पैसा देख सकते हैं कितना था नगद और जो है पुलिस भर्ती से जुड़े कुछ पहचान पत्र, पाँच मोबाइल फ़ोन, दो लैपटॉप, सरकारी विभाग से जुड़े आठ मुहर व अट्ठारह प्रवेश पत्र, मार्कशीट, दो कूट चरित्र दस्तावेज, तीन हस्ताक्षर सहित जो है चेक बैलोन कार में बरामद हुई है। अब यहाँ आगे देखिएगा कौन कौन है, कहाँ से ये गिरफ्तार किए गए हैं, इसे भी आप देख लीजिए। कहा जा रहा है आयुष पांडे निवासी बभनपुरा थाना रानीगंज जनपद मऊ, पुनीत सिंह निवासी जो है जोगी नाका थाना गोपीगंज जनपद भदोही, नवीन सिंह निवासी हरपुर पोस्ट बगली पिजरा थाना सराय खांसी जनपद मऊ, ये यहाँ से गिरफ्त किए गए हैं। अब यहाँ देखिए कहा जा रहा है कि प्रतियोगी परीक्षाओं पास कराने का लेते थे ठेका। ये सब कोचिंग संचालक हैं, ठीक है, ये कोचिंग भी चलाते हैं, कोई कोचिंग पढ़ाता है। ऐसे ऐसे लोग जो है एग्ज़ाम में सेंधमारी करने के लिए लगातार तत्पर हैं, लेकिन पुलिस हर चीज़ को नाकाम कर रही है। आगे यहाँ Admit card फिर से डाउनलोड परीक्षा, हाँ ऐसा है कि कुछ लोगों के Exam center में परिवर्तन हुए हैं, उनके ईमेल आईडी पर जो है आयोग की तरफ से जीमेल किया गया है। जिनके ईमेल आईडी पर अगर कोई भी Admit card के संदर्भ में सूचनाएं मिली हैं तो वो फिर से आप अपना Admit card जरूर डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। कुछ लोगों के सेंटर में परिवर्तन किए गए हैं, सभी के नहीं किए गए हैं, जिनके किए गए होंगे उनके ईमेल आईडी पर आपको सूचनाएं मिली होंगी, ठीक है। अगर ऐसा है, अगर कोई भी सूचनाएं ईमेल पर प्राप्त हुई हैं तो बिल्कुल एक बार आप ज़रूर से चेक कर लीजिएगा, ठीक है, अन्यथा की स्थिति में आप उसके उत्तरदायी खुद होंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते हैं। Thanks, धन्यवाद।